आज की video में हम बात करेंगे iron sucrose injection के बारे में। खून की कमी को पूरा करने का बहुत ही इफ़ेक्टिव, बहुत ही दमदार इंजेक्शन है। तो चलिए इस इंजेक्शन के बारे में अच्छे से जान लेते हैं। ये इंजेक्शन कब यूज़ किया जाता है, किस कंडीशन में यूज़ करते हैं, कैसे इस इंजेक्शन को लगाना है और इस इंजेक्शन से रिलेटेड बहुत सारी बातें आज हम इस video में क्लियर करने वाले हैं। इसलिए आपने बिना स्किप किए इस video को एंड तक देखना है ताकि पूरी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छे से समझ आ सके। तो चलिए आज कुछ बेटर सीख लेते हैं। देखिए गाइस, वैसे तो आयरन के बहुत सारे इंजेक्शन्स मार्केट में अवेलेबल है, लेकिन यहाँ पे हम बात करेंगे फेरिकाइंड एस इंजेक्शन के बारे में, क्योंकि ये इंजेक्शन बहुत असरकारी होता है। डॉक्टरों द्वारा भी इस इंजेक्शन को प्रिस्क्राइब किया जाता है। Ferikind S injection Mankind pharma company के द्वारा बनाया जाता है और फाइव एम एल का ये इंजेक्शन होता है जिसका एम आर पी तीन सौ इक्कीस रुपये होता है। थोड़ा सा महंगा ज़रूर है, लेकिन आपको इस इंजेक्शन का बहुत इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको आयरन हंड्रेड एम जी में देखने को मिल जाएगा। अब हम जान लेते हैं इस इंजेक्शन के बेनिफिट्स के बारे में। फेरिकाइंड एस इंजेक्शन को आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया के ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता है, यानी खून की कमी को पूरा करने के लिए इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। और खून की कमी किसी भी कारण से हो सकती है, लाइक कोई एक्सीडेंट हो जाता है जिसमें बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस हो जाता है, ऐसे में आप इसको लगा सकते हैं। किसी बीमारी के चलते शरीर में खून की कमी हो जाती है, ऐसे में आप इसको लगा सकते हैं। कोई प्रेग्नेंट लेडी है, प्रेगनेंसी में आप इसको लगा सकते हैं। किसी पर्सन को पाइल्स की समस्या है, यानी बवासीर की समस्या है, खूनी बादी बवासीर की समस्या है, इस कंडीशन में भी पेशेंट का बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस होता है, ऐसी कंडीशन में भी आप इसको लगा सकते हैं। और इसके अलावा नॉर्मली शरीर में थकान, कमजोरी या खून की कमी हो जाती है, तो ऐसे में भी डॉक्टरों द्वारा इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। कुल मिलाकर किसी भी कारण से, किसी भी वजह से शरीर में खून की कमी हो जाती है, उसको पूरा करने के लिए इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। देखिए गाइस, जब हमारे शरीर में खून की कमी हो जाती है तो शरीर में थकान या सांस लेने में तकलीफ़, कमजोरी, सुस्ती और हर वक्त जो है मतलब शरीर गिरा गिरा सा रहता है। ऐसा इसलिए होता है आपके अंगों को उस तरह से काम नहीं मिल पाता है जिस तरह से उन्हें काम करना चाहिए, यानी खून की कमी के कारण हमारे शरीर के अंग प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर पाते हैं, प्रॉपर तरीके से ऑक्सीजन भी कैरी नहीं हो पाती है। आरबीसी ही शरीर में ऑक्सीजन को पहुंचाती है और जब शरीर में खून की कमी होगी तो आरबीसी की संख्या भी कम होगी, जिसकी वजह से वो पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं ले जा पाएगी। तो खून पूरा होना हमारे शरीर में सबसे इम्पोर्टेंट होता है। खून की कमी को पूरा करने के लिए ये इफ़ेक्टिव इंजेक्शन में से एक है। डॉक्टरों द्वारा भी इस इंजेक्शन को बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। वैसे तो बहुत सारे इंजेक्शन्स आपको मार्केट में मिल जाएंगे, लेकिन इस इंजेक्शन का बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलता है।
तो ये थे इसके कुछ बेनिफिट्स। अब हम जान लेते हैं प्रिकॉशंस यानी सावधानियाँ। देखिए गाइज, आपको इस इंजेक्शन को डॉक्टर की देखरेख में ही यूज़ करना है। ऐसा नहीं है किसी बंदे में खून की कमी हुई और तुरंत उसके ये इंजेक्शन ठूस दिया, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। कुछ कंडीशन ऐसी होती है जिसमें पेशेंट को साइड इफ़ेक्ट भी आ सकते हैं, जैसे कि किसी पर्सन को रोमेटाइड आर्थराइटिस यानी गठिया का दर्द होता है, ऐसे में आप इस इंजेक्शन को डायरेक्टली नहीं लगा सकते। इसके अलावा अगर किसी पर्सन को अस्थमा या एलर्जी कोई समस्या है, ऐसे में भी डायरेक्टली आप इस इंजेक्शन को नहीं लगा सकते। ऐसी कंडीशन में पेशेंट को साइड इफ़ेक्ट आ सकता है। इसके अलावा अगर कोई पेशेंट अल्कोहल इंटेक करता है या फिर किसी पेशेंट का हाई ब्लड प्रेशर रहता है या लीवर की समस्या है, इस तरह की कोई भी समस्या है, ऐसे में भी इस इंजेक्शन को डॉक्टर द्वारा ही यूज़ किया जाता है। तो ऐसी सभी कंडीशन में आप डॉक्टर से कंसल्ट करके ही इस इंजेक्शन को यूज़ करें। तो ये थे इसके कुछ प्रिकॉशंस। अब हम जान लेते हैं कॉमन साइड इफ़ेक्ट के बारे में। कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो किसी किसी पेशेंट को वोमिटिंग यानी उल्टी लग सकती है, नोजिया, मतली, जी मिचला सकता है, डायरिया, दस्त वगैरह भी लग सकते हैं, कॉन्स्टिपेशन, कब्ज़ भी बन सकता है। इस तरह का कॉमन साइड इफ़ेक्ट एक आध पर्सन में आ जाता है जो एक दो बार में ठीक हो जाता है। अब हम लास्ट में जान लेते हैं फेरिकाइंड एस इंजेक्शन की डोज के बारे में। डोज पेशेंट के वेट और उसकी कंडीशन के अकॉर्डिंग दी जाती है। जितना ज़्यादा पेशेंट में ब्लड कम है उस हिसाब से ही इस इंजेक्शन को लगाया जाता है और आपने डायरेक्टली इस इंजेक्शन को नहीं लगाना है। हंड्रेड एम एल की एन एस में इस इंजेक्शन को मिक्स करके लगाना है। यहाँ पे देख सकते हैं ये हंड्रेड एम एल की एन एस बोतल है जिसे नॉर्मल सलाइन भी बोलते हैं। इस बोतल में मिक्स करके इस इंजेक्शन को लगाना है, फिर आपको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी video आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसी तरह की video देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।